हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Scholar Elite में। जो लोग ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए ताकि जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से पता चलता रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम यहाँ पर बात करेंगे भौतिक विज्ञान में फिजिक्स, यानी कि जो हम पढ़ रहे हैं, जिसकी सीरीज़ आप लोगों के सामने मैं ला चुका हूँ, जो कि बहुत दिनों से डिमांड थी फिजिक्स की। तो उसके अंतर्गत आज का जो टॉपिक होगा वो होगा कैपिलरी, यानी कि केशिकत्व की बात यहाँ पर की जाएगी। जो कैपिलरी ट्यूब्स के बारे में हमने पढ़ा है अपने फिजिक्स में, जब जैसे कि ये एनसीईआरटी से लिया गया है, कक्षा छठवीं से दसवीं तक की साइंस है, तो उसमें हमने एक केशिकत्व नाम का एक जो है चैप्टर पढ़ा हुआ था, जो कि बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, एक से दो ही क्वेश्चन उस पर बनते हैं। तो वो आज हम देखेंगे और कुछ उसके एग्जाम्पल देखेंगे जो रियल लाइफ के एग्जाम्पल हैं, जो एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। बहुत ही बेसिक चीज़ है ये, बेसिक फिजिक्स चल रही है अभी हमारी, जो एग्जाम में पूछी जाती है। तो इसको हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, आज हम पढ़ेंगे केशिकत्व, ठीक है। तो उसके पहले हम थोड़ी सी चीज़ें जान लेते हैं कि केस नली क्या होती है या कैपिलरी ट्यूब क्या होती है। इन सब चीज़ों के बारे में थोड़ा सा हमको जानना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, एक ऐसी खोखली नली जिसकी त्रिज्या बहुत कम हो, ठीक है, तथा एक समान हो, केशिकत्व या फिर मतलब केस नली या फिर कैपिलरी ट्यूब कहलाती है। यानी कि कहने की बात है कि कांच की एक नली है जो कि बहुत मतलब ना एकदम पतली लेकिन पतली है, खोखली है और त्रिज्या जिसकी बहुत कम है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, खोखली है यहां से यहां तक, ठीक है, पूरी खोखली, तो इसको हम बोलेंगे कैपिलरी ट्यूब बोलेंगे। क्या बोलेंगे, कैपिलरी ट्यूब बोलेंगे। अब क्या होगा कि इसी जो कैपिलरी ट्यूब है, इसी में जो अगर द्रव डालते हो आपको, तो द्रव के ऊपर चढ़ने की घटना जो होती है कि द्रव उसमें कहां तक चढ़ रहा है। जैसे इसी कैपिलरी ट्यूब को आपने ऐसे उल्टा करके पानी में डुबो दिया, तो आपको ये देखना है कि जल इसमें कहां तक चढ़ रहा है, क्या हो रहा है, वो चीजें यहां पर डिस्कस करेंगे हम केशिकत्व के अंदर। इसी को क्या बोलता है, केशिकत्व, उस ट्यूब का केशिकत्व इसको बोलेंगे। देखिए दूसरे पॉइंट में वही लिखा हुआ है कि केस नली में द्रव के ऊपर चढ़ने या नीचे गिरने की घटना को केशिकत्व कहते हैं। क्या बोलते हैं, केशिकत्व कहते हैं। किस सीमा तक द्रव किस नली में चढ़ता है या उतरता है, यह केस नली की त्रिज्या पर निर्भर करता है। केस नली की त्रिज्या जितनी कम होगी द्रव उतनी अधिक ऊंचाई तक चढ़ेगा। वही सी बात है कि भाई अगर इसकी त्रिज्या इतनी है तो मान लीजिए वो यहां तक पानी चढ़ रहा है, लेकिन आपने त्रिज्या बढ़ा दी तो भाई क्वांटिटी अब क्या होगा कि इत-, जितना पानी उसके यहाँ पे आ रहा था, कहो उतना पानी बस इतने में ही समा गया, तो पानी ज्यादा ऊपर तक आ ही नहीं पाएगा। तो इसलिए जितनी कम त्रिज्या होगी पानी उतना ऊपर तक चढ़ेगा। क्या होगा, जितनी कम त्रिज्या होगी पानी उतना ऊपर चढ़ेगा। ये चीजें बोली गई हैं। तो क्वेश्चन यहां से बनते हैं कि अगर कोई कैपिलरी ट्यूब है उसकी त्रिज्या, ऐसे एग्जाम्पल देखिए मैं देता हूं आपको कैसे क्वेश्चंस बनते हैं। दो कैपिलरी ट्यूब है, एक की त्रिज्या है पाँच सेंटीमीटर या फिर पाँच एम एम, कुछ भी ले लीजिए, पाँच सेंटी, दूसरे की है दस सेंटीमीटर। तो क्वेश्चन ये आएगा कि ये था आपका सी वन और ये था सी टू। सी वन की त्रिज्या है पाँच और सी टू की त्रिज्या है दस, तो इनमें से कौन से कैपिलरी ट्यूब में पानी ज्यादा ऊपर तक चढ़ेगा या किसकी अपेक्षा अधिक चढ़ेगा? तो यहाँ पर आंसर जाएगा सी वन। सी वन की त्रिज्या कम है सी टू से, तो सी टू की अपेक्षा सी वन में पानी जो है ज्यादा ऊपर तक चढ़ेगा। तो इस टाइप के थोड़े से लॉजिकल क्वेश्चंस भी घुमा के एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, जो कि आपको थोड़े से याद रखने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें देखते हैं। सामान्यतः जो द्रव कांच को भिगोता है वह केस नली में ऊपर चढ़ता है। जैसे यानी कि देखिए पानी की बात करी जाए तो ये कांच को भिगो देता है, ये तो ज्यादा ऊपर तक चढ़ा है, लेकिन वहीं पारा की बात की जाए जो कि हमने पढ़ा था, आ, हमारा जो इसके पहले का एक चैप्टर था पृष्ठ तनाव का, तो उसमें हमने जाना था असंजक और ससंजक बल के बारे में। तो पारा जो था कांच को नहीं भिगो रहा था, तो ये जो है कम चढ़ेगा, कम चढ़ेगा और थोड़ा सा एक डिफरेंस होता है वो हम देखेंगे यहाँ पर। देखिए, और जो द्रव कांच को नहीं भिगोता है वह नीचे दब जाता है। जैसे जब दोनों सिरों पर खुली, ठीक है, जब दोनों सिरों पर खुली एक केस नली को पानी में डुबोया जाता है तो वह पानी, तो पानी केस नली में कुछ ऊंचाई तक चढ़ जाता है, और इसके विपरीत जब केस नली को पारा में डुबोया जाता है तो कुछ पारा नली में नीचे दब जाता है। अब ये क्या बोल रहा है देखिए, उसको डायग्राम से मैं समझाता हूं। ये एक कंटेनर है, ये एक कंटेनर है, इसमें मैंने रखा पारा और इसमें मैंने रखा पानी। ये देखिए पानी भर दिया मैंने और यहां पर पारा भर दिया। अब दो केस नली डाली गई, जो ऊपर से भी खुली है नीचे से भी खुली। ये मैंने एक इसमें केस नली डाली, ये डाली, एक केस नली मैंने इसमें डाल दी, डाल दी। अब इसमें पानी था तो पानी चढ़ा, दोनों की त्रिज्या सेम थी, पानी चढ़ा, मान लीजिए पानी यहां तक चढ़ गया, ठीक है। तो अब इसको थोड़ा जूम करके बनाता हूं, ये पानी यहां तक, तो पानी का शेप कुछ ऐसा होगा, उठा हुआ सा, ऐसा पानी ऐसे चढ़ेगा, ऐसे थोड़ा उठा सा रहेगा। और वहीं पारा था, पारा भी चढ़ा, मान लीजिए वो भी यहां तक चढ़ा, तो जब वो चढ़ेगा तो लेकिन उसका शेप कुछ ऐसा बनेगा, कैसा, ऐसा बनेगा। तो यही चीज बोल रहा है कि केस नली में नीचे की ओर दब जाएगा, तो नीचे की ओर दबना मतलब यही चीज जो मैं ये आपको डायग्राम बना के बता रहा हूं। ये है पानी और ये है पारा। यही चीज यहां पर बोली गई है। क्या बोली गई है? जो पूरे इस पूरे जो आपको लिखा हुआ दिख रहा है टेक्स्ट में, तो वो जो है इस दो डायग्राम में ही पूरा इसका सार छुपा हुआ है, जो मैंने बताया कि भाई दोनों तरफ से नली खुली होगी, पानी में डालेंगे तो पानी जो है उठा हुआ सा प्रतीत होगा, और इसके विपरीत जब केस नली को पारे में डुबाया जाता है तो कुछ पारा नली में नीचे दब जाता है, तो वही जो है नीचे दब जाता है, यानी कि यही चीज यहाँ पर बात की जा रही है। चलिए अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि देखिए देखिए यहाँ पर ये देखिए ये पानी ही है जिसके कारण से ये देखिए ऐसा उठा हुआ सा आपको प्रतीत हो रहा है। ठीक है, चलिए अब इसमें एक फॉर्मूला बनाया गया है जिसको देखिए यहाँ पर दिया गया है एच बराबर two T cos theta upon R G T. D density है, जी यहाँ पर जो है ग्रेविटी है, आर क्या होगा यहाँ पर रेडियस होगा, टी जो होगा, टी होगा पृष्ठ तनाव, क्या होगा पृष्ठ तनाव होगा। अब तो यहाँ पर देखते हैं यदि किसी नली की त्रिज्या आर, जैसे कि ये है तो आर त्रिज्या, पृष्ठ तनाव टी, द्रव का घनत्व यानी डेंसिटी डी और द्रव का स्पर्श कोण, द्रव का जो स्पर्श एंगल बन रहा है, एंगल कितना होगा वो थीटा है। तो नली में चढ़े या उतरे द्रव की ऊंचाई या गहराई को हम यहाँ पर नाप सकते हैं। क्या कर सकते हैं, नाप सकते हैं। इस फॉर्मूले से आपको यहाँ पर सब चीजें रख देनी है, यहाँ पर एंगल आपको रखना है। देखिए शुद्ध जल के लिए थीटा का मान लगभग शून्य होता है और इस, यही जो है पारे के लिए 135 होता है। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है शुद्ध जल के लिए थीटा का मान केशिकत्व में कितना होगा, तो जीरो होगा, और पारा का कितना होगा 135 डिग्री, 135 डिग्री होता है ना, ये टेम्परेचर नहीं है इसलिए सेल्सियस नहीं आएगा, 135 डिग्री। अब जो एग्जाम्पल एग्जाम में पूछे जाते हैं उनके बारे में थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए पहला एग्जाम्पल है लालटेन या लैंप की बत्ती में केशिकत्व के कारण ही, केशिकत्व के कारण ही तेल ऊपर चढ़ता है। तो क्वेश्चन बनेगा कि लालटेन की बाती से या दिए की बाती से तेल ऊपर कैसे चढ़ता है, तो केशिकत्व के कारण चढ़ता है। पेड़ पौधों की शाखाओं, तनों, पत्तियों तक जल और आवश्यक लवण केशिकत्व के कारण ही पहुँचते हैं। देखिए जो जल होता है, जल को कौन पहुंचाता है, जाइलम, एक ऊतक है जो पहुंचाता है, एक टिश्यू है जो पहुंचाता है, और जो आवश्यक लवण होते हैं उनको कौन, फ्लोएम, फ्लोएम उसको पहुंचाता है। तो ये दोनों है, हमने बायो में इसको पढ़ा है। और यहाँ पर बात की जा रही है कि ये एग्जाम्पल किसका है, केशिकत्व का ही एग्जाम्पल है। स्याही सोखता, बॉल्टिंग पेपर, स्याही को शीघ्र सोख लेता है क्योंकि उसमें बने छोटे-छोटे छिद्र केस नलियों की तरह कार्य करते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है। मिट्टी के ढेले को जल में रखने पर वह ऊपर तक गीला हो जाता है क्योंकि उसमें असंख्य सूक्ष्म छिद्र होते हैं जो केस नलियों की तरह कार्य करते हैं। यानी कि एक मिट्टी का गोला आपने उठाया, उसको इतना ही पानी में भिगोया, लेकिन वो पूरा ऊपर तक गीला हो जाता है। वो होता है केशिकत्व के कारण ही गीला होता है। वर्षा के बाद किसान अपने खेतों की जुताई कर देते हैं ताकि मिट्टी में बनी केस नलियां टूट जाए और पानी ऊपर ना आ सके तथा मिट्टी में नमी बनी रहे। जैसे ही बारिश हुआ, उसके बाद जैसे ये खेत था, बारिश हुआ तो बारिश होने के बाद उनने खेत को जोत दिया और पूरा उसके केशिकत्व को तोड़ दिया ताकि पानी जो है बाष्पीकरण के माध्यम से वो ऊपर पूरा ना उड़ जाए। तो ये एग्जाम्पल भी आता है कि क्यों बारिश के बाद जो किसान होते हैं वो खेत की जुताई कर देते हैं। तो केशिकत्व को तोड़ देते हैं या केश नलियां जो होती हैं वो टूट जाएं जो छिद्र के माध्यम से बनी हुई, ताकि पानी का बाष्पीकरण ना हो पाए और मिट्टी में नमी बनी रहे। तो ये पांच एग्जाम्पल जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो आपके एग्जामों में आने की संभावनाएं हैं, तो इसको आपको जो है याद रखना है, ठीक है। तो I hope कि ये बहुत ही छोटा सा चैप्टर है, एक ही दो क्वेश्चन बनते हैं जो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं और चीज़ें जो है बहुत ही आसान है, यहाँ पर ज़्यादा टफ चीज़ें नहीं है, तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जल्द ही फिजिक्स आप लोगों के ऐसे ही ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए मिलते हैं कुछ और, अ, अगले चैप्टर के साथ। Thank you. जय हिंद, जय भारत।